नमस्काल, आपको नवरात्री की बहुत बहुत शुपकाबना है और कोछी दिनों में देश राम नौमी का पर्वा मनाएगा, राम नौमी की बहुत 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 शुपकाबना है आपको भी, मेरा पहला सवाल होगा ये कि आपने कई भाशनों में कहा है कि 2024 आपका लक्ष नहीं है, 2047 है, तो 2047 तक क्या कुछ होने वाला है और क्या ये चुनाव महज एक फॉर्मालिटी है? मैं समझता हूँ कि 2047 को और 2024 दोनों को मिक्सप नहीं करना चीए, दो अलग चीज़े हैं जब देश आजहादी के 25 साल अमृत महोसो मना रहा था, उसी समय मैंने ये विशय सब के सामने रखना शुरू की आदाद से एक-दो साल पहले और मैं ये कहता था कि 2047 देश की आजहदी के स्वाशाल कोगे, स्वाभावी ग्रूप से, ऐसे जो माइल्स्टोन होते हैं, वो एक परकार से नया उत्सा भरते हैं, नये संकल्प के लिए व्यक्ति को तयार करते हैं, और उस अर्थ में मेरा मत था, कि एक मोका है, पच्चतर साल पर हम खड़े हैं, सो साल पहुंचने बाले हैं, इस पच्चिस साल का सरवाधी को कैसे करें, हर इंस्टिटूशन, हर कोई अपना एक लक्ष बढ़ाए, मैं अपना गाउं का प्रधान हो, 2047 तक मेरे गाउं में इतना तो मैं करूंगा, अर्भी आई को मैं कार्गम में तो मैंने कहा कि दस साल बहुत महत्रपूर है, आपके सो साल होंगे, इस पर अभी से सोचिए, तो मेरे मन में 2047 यह भारत की आजादी के सो साल, और देश में एक प्रेरना जगनी चाहिए, और आजादी के सो साल अपने आप एक बहुत इंस्पिरेशन है, किसी व्यक्ती के तो एक पार तो बहुत है, दूसरा है 2024, 2024 यह चुनाव का हमारा जो करम है, पांच साल का उसके हिसाब से आया हुआ करम है, और मैं मानता हूँ कि चुनाव अल्पूगे तर डिफरेंट इंग है, एक तरफ इस चुनाव में आप देते हैं, लोग तंदर में चुनाव को हमने लाइट नहीं लेना चाहिए, यह बहुत बड़ा महा परवा है, और मेरा तो मुत है कि उत्सव के रुपे मनाना चाहिए, उस से जैसे स्पोर्ट्स, उसका जब फेस्टिवर होता है, स्पोर्ट्स के इवेंट होता है, वो स्पोर्समन स्पिरिट को पदा करते है, प्रतिस एन्वार्मेंट क्रियेट होता है, जो हमारे संस्कार बन जाते हैं, चुनाव का यह माहोल अगर हम उत्सव में पलड़ दे, लोको उत्सव बना जे, तो हमारी लगों में, डेमोक्रेसी आने वाली पीडियों के लगों में, वो संस्कार बन जाती है, और लोक तंत्र के तो हुए, नहीं बनदना चाहिए, हमारी देगों में होना जाहिए, हमारे संस्कार में होना self first, और उस अर्थ में में 2024 को डेखता हूँ, यह अही है, कि हमारा 25 साल का विजन और उसमें में बहुत काम किया है, और यह आज कर रहा हूँ ऐसा नहीं है, शायद मैं जो गुजरात में था तब इन दिशा में सोचता था अब देखिए दोहजार चोबिस का चुनाओ तो देश के सामदे एक अफसर है कि एक कॉंग्रेस सरकार का मोडे और एक बीजेपी सरकार का मोडे उनका 5-6 देशर का काम उनके लिए बहुत छुहला मैदाण छोड़ता है 5-6 देशर का और मेरा सरफ 10 साल का का काम कंपरिजन कीजिए किसी भी शेतर में कंपरिजन कीजिए अगर कुछ कमिया होगी सिख तो की हमारी एफर्ट में कमी नहीं रही होगी दूसरा मुझे दस साल में दो साल तो कोवीर की लड़ाई में जाना पड़ा और आफर इफेक्ट भी बहुत था फिर भी आज हम कमपरेटिव देश को स्पीड कहो स्केल कहो सर्वांगिन विकास की बात करें तो वो कहें सर्वसमावेशक विकास की बात कहें तो वो देखें हर पैरामिटर पर आपको कॉंग्रेस के मोडल से एक ऐसा मोडल नजरे आ रहा है कि हाँ इस रास्ते पर हम चलेंगे इतनी गती से और गती और बढ़ानी है मुझे अगले टम्मे गती भी भढ़ानी है और स्केल भी बढ़ाना है तो वो तो मेरा लग्षा ही है दूसरा आप देखेंगे कि जब देश चलाने की देश्वासी जिम्मेवाली देते हैं तो आप सिंगल माइंडेट फोकस होना चाहिए देश देश के लोग दुरभाग्य से पहले की राजनिती कल्चर ने परिवार को कैसे मजबूत बनाना परिवार की जड़ों को कोई उखाड न देए उसी में शक्ति लगाते रहे जबकि मैं देश मजबूत इसी एक लग्ष को ले करके काम कर रहा हूँ मेरी सरकार पूरी उस लग्ष को ले काम रहे है और जब देश मजबूत होता है, तो हर कोई उसका बेनिफिशली संतोश अभव करता है, तहां यार कुछ तो हो रहा है, महरब तो कर रहा है, इमानदारी से कर रहा है, इन चीजों का इंपैक्ट होता है, तो 2024 यह चुनाव है, और चुनाव का म्यादान है, तो हम तिक अपने अपने टैप रेकोर्ड को लेकर के गए हैं, और वे अपने टैप रेकर को लेकर के आए हैं, अब प्रदानमांति जी, आपने दो चीजों का जिकर किया जिसके बारे में पूछना चाहूंगे, एक तो वो जब आर बी आई में, जब आपने कहा, 2014 विजन बगेरा के बाद कर इनका विश्वास आपर पूर्ण तरह है, वो सोचते हैं कि हाँ अभी और काम बाकी है और मोदी जी उसे अन्जाम देने वाले हैं, तो दोनों के लिए आप अगर हमें बताएं कि विजन क्या है कि 2047 तक किस तरह ये विजन सक्सेस्फुल होगा, क्या आपका गेम प्लान है जब मैं कहता हूँ, कि मेरे मन में बहुत बड़े-बड़े प्लान है और उसके लिए बहुत बड़े-बड़े प्लान है, किसी को डरने की ज़रूरत नहीं है, मेरे निर्ने किसी को डराने के लिए नहीं है, किसी को दबाने के लिए भी नहीं है, मेरे निर्ने देश के सरमा जन कल्यान के लिए है, देश के युगाओं के एस्पिरिशन को मैं देर करना नहीं चाहता हूं, मैं समय बिगाड़ना नहीं चाहता हूं, उस अर्थ मैं मैं कह रहा हूं, दूसरी बात है, ज्यादा रतर सरकारों का स्ववाव होता है, ये मुझाज में रहते हैं, अमने तो कर लिया है मैंने जादा से जादा करने का प्रयास किया है सही दिशा में जाने का प्रयास किया है फिर भी बहुत कुछ है जो मुझे अभी भी करना है कि मैं देखता हूं मेरे देश की कितनी आवश्यक्ता है हर परिवार का सपना वो सपना कैसे पूरा हो यह मेरे दिन में पड आपको अच्छा लगा है, लेकिन मैं बहुत अधिक करना चाहता हूँ, उस अर्थ में उस माग को कहता हूँ, दूसरी बात है कि 2047 का जो वीजन का सवाल है, एक तो मैं लंबे समय तक मुख्यमंत्री रह करके आया हूँ, और मैं अनुभव करता था, कि बार बार चुनाओ, आ तो मेरे राज्य से 30-40 senior अच्छे अपसर अपजरवर के नाते जाते थे, तो 40-50 दिन तक वो बाहर रहते थे, तो मुखे चिंता रहते थे, कि मैं सरकार कैसे चलाओ, तो कि देश में ऐसे चुनाओ होते ही रहते हैं, और मेरे अपजरवर जाते रहते हैं, तो मैं तो फिर मै पहले से काम देता हूं, तो मैं उस समय भी 100 दिन का प्लान करता था, तो मैं उस समय भी 100 दिन का प्लान करता था, तो पूछना था, अभी तो चुनाओ होई रहे हैं, अभी रिजल्स भी नहीं आए और आप 100 दिन का प्लान बना रहे हैं, मैं चुनाओ में जाने से पहले देश भर में लोगों के ओपिनियन माझे, सुजाव माझे, शायद 15 लाग से अधिक लोगों के मैंने सुजाव दी है, कि वो आने वाले 25 सान में हिंदुस्तान को कैसे देखता चाहते हैं, और मैंने सभी उनिवर्सिटीज को कॉंटेक्ट किया, मैंने अलग लग अंजियों को को अधिक लोगों को और 15-20 लाग लोगों को लोगों को इन पूट दिया, फिर मैंने AI की मदर ले करके उसको सब्जेक वाइज बनाया, काफे मेने टेक्नोलोजी का अधिक्नोलोजी का भरकूरु क्यों किया, मैंने हर विभाग में अपसरों के एक डेडिकेट टीम बनाई, कि इस पर काम किये, कैसे हो सकता है, अगली टॉन के लिए, पचीछ साल के लिए, और फिर मैंने खुद ने उनके साथ बैठा, प्रिजेंटेशन डीजे, दो दो डाई डाई गंटे, और मेरा विजन के अनुरुक क्या चीजे है, कौन सी चीजे डूएबल है, कौन सी चीजे पुद असा ट्रेलर बता सकते हैं, उसको मैं अंदा, मैं ऐसा है कि आचार सहींता चल डई है, मैं अभी अगर इन चीजे को बताऊंगा, तो शायद को इसको गलात अर्समें ले लेगा, तो मैं उसमें पस्ना नहीं चाहता हूँ, लेकिन इसमें कुछ छुपा हुआ नहीं ह दूसरा मैं ने कहा कि मैं चाहता हूँ कि जो मैं डॉक्यमेंट बना रहा हूँ, जो मेरा विजन है, लेकिन वो विजन मोदी की बपोती नहीं है, वो 15-20 लाख लोगों के विचारों को उसमें समाहित प्रकार से इसकी ओनर्जिप देश की है, 15-20 लाख लोग इंपुट दे देना रहा है, मैंने क्या कि यहाँ कि मैंने उसको अभी डॉक्यमेंट की रुप में तयार कर वा रहा हूँ, जैसे ही चुनाव प्रक्या पुरी हो जाएगा, तुरत वो स्टेट को भेग दिया जाएगा, मैं चाहूँगा कि स्टेट उस पर काम करे, स्टेट को क्या लगता क्या हो सकता है, क्या हो सकता है, तुरा देश, यह देश का है, भाजपा का नहीं है, यह काम देश का है, फिर मैं नीति आयो की मिटिंग बुड़ा हूँगा, उस मैं इस पर व्यापक चर्चा करूँगा मुख मंत्रों के साथ, और फिर उसमें से फानल चीज बनेगी, दू काम करना है, एक बीजेपी का जो मैनिफेस्टों आएगा, उसमें से करणिये काम तुरंट कैसे ले सकते हैं, दूसरा जो पचीज साल का हमारा खाका बना है, जो मेरा अपना वीजन है अभी तो मैं चाहूँगा कि मुझे और भी उसमें क्रिटिकल इंपूट चाहिए मुझ कोशिस मैंने भारी के, मैंने काफी समय लगाया इसमें, उसको मैं तीन हिस्व में बाता है, एक पत्चीज साल, उसके लाइट में मेरे नेक्स फाइव यर और उसके लाइट में मेरे फर्स्ट हंड़िद देस, तो इस प्रकार से मैंने फुरा डिजाइन बना देस, आपसरो होगा, 2019 में, बहुत कम लोगों को ध्यान देता है, उस समय भी मैंने सो दिन का काम देकर के चुनाव के मैदान में गया था, और जब वापिस आया, आर्टिकल 370, सो दिन में में ने कर दिया, तीन तलांग्चे मेरी बहनों को मुक्ति देला दी, पहले सो दिन में किया, ये ये बिन सेकुरिटी कोर लेकर के मनें सो दिन में कर दिया, बैंकों का मर्जर बहुत बड़ा काम था, अमने सो दिन में गया, इतना ही नही है, पशू का टिका करन, ये कोविट के टिका करन के इतनी चटा है, मैं देश में पहली बार करिब 15,000 क्रूट प्ल लगा कर के प्रिकार्कन का बड़ा अभ्यान चला रहो और उमेने उन्नीस में पहले सो दिन में किया था तो मैं सो दिन क्या काम करना वो है फाजया नहीं करता है मैं बिल्कुल प्लानिंग करके उसको अधर पर आगे चलाता हूँ मोधी जी आपने टर्म कॉइन किया है जो बहुत ही लोगप्रिय हो गया है मोधी की गारंटी अब चुनाव के वक्त कई लोग कह रहे हैं कि क्या उमेदवार जो है वो not important है वोट तो सिर्फ मोधी जी को जा रहा है क्योंकि मोधी जी की गारंटी है तो इलेक्शन के दौरान ये सब टर्मिनोलोजी important होता है पहली बात है उमेदवार ही नहीं चुनाव में हर मतदाता important होता है चुनाव में बूथ लेवल का कारकरता भी important होता है candidate भी उतना ही महत्वकुन होता है और इसलिए ये कह देना कि और किसी का महत्वा नहीं होता है ये वरना इतना बड़ा चुनाव हो ही नहीं सकता है तो बहुत महत्वा होता है जहां तक गारंटी का सबाग है आज हमारे हाँ दुर्भाग्य से सब्तों के परती जो कमिटमेंट होना चाहिए वो एक परकार से लग रहा है कि तो चलते का नामगाड़ी कुछ भी बोलतो कहीं पर भी बोलतो कोई जिम्मेवारी नहीं अब आप देखा होगा इन दिनों एक नेता जी के पुराने धेर सारे वीडियो बाजाय में गुम रहे हैं और उनके एक विचार से दूसरा विचार के तना कॉंट्राडिक्टर ही है अब लोग एक साथ देखते होगा अरे यह आदमी एक तना हमें मुरग बनाता था हमारी आख में दुन जोकता अभी मैंने एक नेता का बाशन सुना उन्हों ने कहा एक जट्डे में मैं गरीबी खटा दूगा अब जिनको पाँच पाँच छेशेद दसक देशका राज करने को मिला बोज़ब आज कहेंगे कि मैं एक जट्डे में गरीबी खटा दूगा तो देश होता है यह क्या बोल रही तो मुझे लगता है पॉलिटिकल डिडर्शिप की क्वेस्टेनिबल होती जा रही है ऐसे मैं प्राण जायरू वचन न जाये है ये महान परंपरा से हम निकले हुआ है मैं मानता हूँ नेताओने ओनर्शिप में लेनी चाहिए जिम्मेवारी लेनी चाहिए ये मैं जो बोल र प्राण टिका मैं कमिट्मेंट भी करता हूँ और उसका मैं ओनर्शिप ले रहा हूँ और जब ओनर्शिप लेते हैं तो देश को बरोसा होता है आज आप देखिए कि हम जो बात कहते हैं उस पर लोगों का बरोसा है तीन सो सत्तर हटाओंगा धले हमें पार्टी का जन्म हम कह रहे हैं मारे शामरसाइद मुखर जी ने बलिदान दिया था लेकिन हम उस पर पक्के मन से लगे हुए थे जब मेरा मोका आया मैंने पूरी हिम्मत दिखाई 370 गई और आज जे कहिंग कुष्मीर का भागे बदल गया तीन तलाग कितने ही चीजों से गुजरा पुलिटिकल लीडर सिर्फ डर गए लोगों को रहा भी इनके क्या भरोसा करें यह तो एक बार एक बोलते हैं दुसरे लोगों का भरोसा दब बनता है कहें को यार ये खुद ख़ड़े रहेंगे ये ख़ड़े और जाना भी है तो जिम्मेवारी लेकर के जाएंगे कि ये था मैं सोचा था नहीं कर पा रहा हूं मैं जा रहा हूं बापिस लेकिन भरोसा बहुत बड़ी ताकत होती है और भारत जैसे देश में ये भरोसा को मैं अपनी जिम्मेवारी मानता और इसलिए मैं बार बार गारंटी ये कहता हूँ मोदी जी आप भरोसे की बात करते हैं, जब हमारे कैमरा टीम जहां भी जाते हैं, वो सब यही कहते हैं कि जो मद्दाता हो या कैंडिडेट हो, वो सब यही बात करते हैं, मोदी पर भरोसा, तो have we come to this situation जहां पर पहले होते थे, बोला जाता था कि इंदिरा इस इंडिया, मैं खुद भी फिल करता हूं, कि यह मा भारती का बेटा है, मा भारती का संतान है, उससे जादा ना लोग मुझे मेरे लिए सोचते हैं, नहीं मेरे लिए बोलते हैं, भारत मा का संतान है, मा के सिवा कर रहा है, तो इतना ही बहुत है. मैं राम मंदिर प्रान प्रतिष्ठा की बात करती हूँ, इसको एक राजनेतिक रंग नहीं चड़ना चाहिए था, लेकिन हो गया है, और जब elections आ गए हैं, तो फिर चाहे opposition हो या BJP हो, एक दूसरे पर आरोप लगाते हैं, तुम पापी, तुम पापी, कॉंग्रेस कहती है कि इसका राजनीती करण BJP ने किया, इसलिए वो पापी है, BJP कहती है कि नियोता देने के बावजूद आप प्रान प्रतिष्ठा में आए नहीं, इसलिए आप पापी हैं, तो इसे आप कैसे देखते हैं? पहली बात है कि इसका राजनीती करण किस्त ने किया, और इसको आज की घटना हो समद है, जब हमारा जन्म भी नहीं हुआ था, हमारी पार्टी पैदा भी नहीं हुए थी, उस समय अदालत में ये मामला निप्टाए जा सकता था, समस्या का समाधान हो सकता था, भारत विभ आजन के समय ये ताय कर सकता है, इस तरब इतनी चीजे ऐसा कर लो, वो नहीं किया गया, क्यों? कि एक ऐसा हथियार हाथ में है, जो हथियार वोट बैंक, पोल्टिस्क के लिए मजबूती का एक दाउ है, इसको पकड़ के रखा गया, और बार बार उसको भढ़काया गया, अब जब ये अदालत के अंदर महमला चल रहाता, अदालत में अभी जज्जमेंट ना आए, वहां तक पोशिश की गई, जयाएक पकर यासा होना चाहिए, तो हमारा सभिधान हमें कहता है, और सवरकार के तो जिब्यवारी है, तेकि उसमें भी अड़ंगे डालना, ये क्य क्यों क्योंकि उनके लिए ये राजनेती हर्थियान था, ऐसे लोगों के लिए, और देखियो रामदर को अईसा लोग है, रामदर रामदर कर रहा है, तो महीं मार देगे, अचाहिए कि बोट बैंक बनाने का तरीका था, अब हुआ गया, रामदर बन गया, तो उनके हाथ स जो मुद्ध ही चला गया, अब वो किसको डराना नहीं पा रहे हैं, रामदर राजाएगा, आ गया, कुछ नहीं हुआ, आग नहीं लगी कोई, दूसरा इंकी प्रकृती है, अब सोमनाथ मंदर से लेकर के अब तक की गटना है देखिये, वे भारत की मुलभूत आस्थाने, भारत का मुलभूत यू प्रिंड है, उसके प्रती नेगटिविटी लेकर के ही देश में वो अपनी बात है, अब सोमनाथ मंदिर को क्या प्रग्न ताप, तो साधार प्रटेल से, डॉक्टर राजेंदर भाभू को जाना था, वहा तो नह जंग संग थान अब भाइसान आर मिले, और आप इसको ठुकरा दे, सच्पुच में तो आपको घर्म होना चाहिए, कि ये रामंदीर निर्मान करने वाले जो भी लोग हैं जिन्नों संगर्ष्मी किया है, वे आपके सारे पाप भूल करके, सारे आपकी गुना भूल करके, घर में आगर के आपको निवाइट करते हैं, और नए से वावार शुरू करना चाहते हैं, आप उसको भी उस पुराने मिलाद से ठुकरा दे, तब लगता है कि आपके लिए वोट बैंक एक बहुत बड़ी आपकी मजबूरी है, और उस वोट बैंक के चलते इस प्रकार की चीज़े होती रहते हैं, और ये किस को नीचा दिखाना कि इसे का अपमान करना ये अपना अधिकार मांगते हैं, और ये तो नामदार है, हम तो कामदार हैं, अब मैं नौर्दी जाओं, बहां के लोग कोई कपड़े पहना दे, मैं पहनता हूं, उसकी भी मज़ा कुड़ाना है, यानि हर चीज की मैं तमिल ना आगे हम नहीं होने चाहिए ह। ये कि हमारे लिये मैं मान जा राजनीटी के विश हम लोगों अगले है न ना चाहिए और ना कभी पोगा मो रहा ह। अमारे लिए य त्यभरत आस्हा था मानोह में हाया ह। और ये कोई प्रभू राम का सम Local इप प्रह लिख समय का नहीं नही मैं सोचने लगा इतना बड़ा मुझे दाइक तो दिया जा रहा है। मैं अपने आपको योगे क्या कैसे करूँ अपने आपको योगे कैसे बढ़ाऊ। तो मैंने कुछ लोगों के एडवाइद ली कुछ संतों की, कुछ जानकार लोगों की, मेरी स्पिरुचल लाइब से जुड़े हुए कुछ लोगों को मैंने पूछा हूँ कि बही मैं इसको एक प्रधान मंत्र के रूप में इस कारकम को नहीं लेता हूँ, एक रामभक्त के रूप में करना चाहता हूँ, मुझे क्या करे। वे उसमेंसे मुझे सुझाव आया। लेकिन मैंने फिर कुछ अधेन भी किया और मैने मनोमन ताइक किया कि मैं 11 दिन का अनुस्ठान करूँगा। हुम। और मैं जमीन पे सोता था, नर्गल के पानी पर रहता था। और ताइक किया मैं कि रभुराम जहां जा गए थे उसमें जहां भी मैं जा सब्हां जाने का प्रयास का बुदा और वहां में अपना जब मैं श्री रंगम मंदिर में गया दक्षिन भारत में और कम रामायन का मैंने पाट किया वहां तब मुझे वहां के लोगर बता है कि ताब आठ सो साल पहले जब कम रामायन के रचना हुई तो पहला पाट इसी जगह में हुआ और मैं देख रहां सबके आख में आशू थे यह जो मैंने अनुभूती की है साउत में खास करके है यहां बैठे हुए लोगों का अंदाज नहीं आए खाजी कि क्या भक्ती है क्या अस्था है और कितनी पवित्रता है उसमें मेरा कारकम नोन नहीं था मेरा काम की ऐसा व्यक्तिकत था लेकिन जो जन सामार था एक प्रकार से मुझे उनके भाव में अनुभू कर रहा था तो मेरे लिए शायद मेरी स्पिरिचल जरनी की एक बहुत बड़ा महत्पून एक गटना में देखता हूँ और रामंदी प्रान वह एक स्पिरिचुल मुवमें था के लिए मैं मामता मुझे दिखता तो पांचो साल का शंगर मुझे लिखता तेक्सो चालिस करोड़ लूकर की सद्धारा सपने और देश के गरीब गरीब लोगों है भाई देखर के मंदिर बड़ा है जी यह मंदीर तीन चीजे में के लिए बलिदान दूसरा लंबी न्याइग प्रक्रिएप इतने सालों के न्याइग प्रक्रिएप और नियाइग प्रक्रिएप घर तराजु से तुल करके निकला हुआ तूसरा technology के लिए ओभारा इसकी chaos अऊ बढ़ारी सभूत यह बहट बड़ा और चोधा, हिंदुस्तान के कोटी-कोटी लोगों ने एक एक दो दो पाजपाद रुपया जो भी दे सकता है दे करके एं मंदिर बनाया है यह मंदिर सरकारित है जाने से नहीं बनाया है यह ऐसे पहलू हैं कि जो भारत के स्वाभिमान को, भारत के सामर्थ को, भारत के सपनों को, भारत के संकल्प को और भारत के आने वाले पीडी को बहुत बड़ी प्रेना देने वाले हैं कि हम दक्षिन भारत की बात करते हैं तो पहले मैं दक्षिन भारत के कुछ मुद्दों के बारे में उठाऊंगी बीजेपी का एक ऐसा नेता तमिल नाडू में उभर के आया है जो इसके लिए मीडिया इटेंशन काफी कुछ आ रहा है वो है अन्नम अलाई जी तो वह काथी में बीजेपी को डबल डिजिट फिगर आएंगे तो क्या ये उनका ओवर कॉन्फिडेंस है कि आप भी तमिल नाडू इतनी भारी जा चुके हैं पहली बात है कि तमिल नाडू जनसंग के जमाने से और भारती जरदाबार्टी मैं कहता हूँ पाँच पाँच पीडी हमारी इस विचार के लिए भाँ खब चुकी है तो एक निरंतर काम चला है जब कॉंग्रेस से लोग निराश हुए तो पादेशिक पक्षों की तरब गए और लंबे अरसे तक पादेशिक पक्षों का जो कुछ भी काम काज देखा है अब लोग निराश हो गए निराशा के इस माहूल में उन्होंने दिली में भाजपा की सरकार का मोडेल देखा हिंदुस्तान में अन्य राज्यों में भाजपा की सरकार का मोडेल देखा देश भर में जो तमिल बंधू रहते हैं उन्होंने अप आप जैसे मैंने तमिल काशी संगम किया तो तमिलनादु में दीम के पार्टी वाले लोग इतो पानी पूरी वाले करके मजा कुड़ाते थे लिगिन जब तमिलनादु के लोग काशी संगम कारके बाए और काशी का रूप रंग देखा हुआ अगले तो जो सुनाता ऐसा नही है यह तो बहुत डेवलोप दिखता है बड़ी प्रगदी हो रही है आईट्यों नेट्वर्क दिखता है तो सोचने का तरीका बदले लगा और उसके कारण दीम के के परती जबर्दस गुस्सा पड़ा हुआ है मैं कलपना नहीं करता हुआ इतना बड़ा गुस्सा पड़ा यंग है बहुत ही अपनी IPS केडर में है बहुत बड़ी प्रतिष्ठित नोकरी छोड़ कर के आये हैं दूसरा लोग सोते है यह इतना बड़ा उनहार केरिये छोड़ के आया आदमी तो DMK AI DMK में चला जाता हुआ उसकी तो जिन्गी बन जाते है तो वह गुआना नहीं गया वह बीजेवी में आया तो लोग आप आप यह यह बीजेवी में गया है मतलब कुछ मेटल है कुछ अच्छे इरादे वाला इंसान लगता है तो स्वाभाई गुरूप से उसके आकरशन का केडर बना है और मेरी पार्टी की विसेश्ता है हम हर स्टर के हर छोड़ में कार कर जिसमें ख्रमता है उनको अफसर देते हैं हमारा कोई परिवारबादी तो पार्टी है नहीं परिवार से चलित पार्टी नहीं है जिन पार्टियों में आप दे फैमिली बाइदे फैमिली होता है और इसलिए हमारी हाँ तो हरे को अफसर मिलता है अगर हम बात करने तो तमि पूजिशन रहा है लेकिन अब जो है वो लोग थोड़ा बहुत आक्रोश दिखने को मिल रहा है तो आप क्या समझते हैं कि कि लोग बीजेपी की तरफ मुड रहे हैं या फिर सनातन के खिलाफ जो उनके स्टेट्मेंट से वो बाकी राजयों में भी यह थैल रहा है अब मैं इस सवाल को जड़ा अलग तरीके से देखता हूं सवाल में कॉंग्रेस को पोच्छना चाहिए जो कॉंग्रेस जिसके थाथ किसी जमाने में मात्मा गांदी का नाम जोड़ा हुआ था जो कॉंग्रेस जहां इंदरा गांदी जी गले में माला खुलेयाम पहन करके घुमती थी सवाल कॉंग्रेस को पूछना चाहिए कि तुम्हारी क्या मजबुरी है कि सनातन के खिलाब इतना जहर उगलने वाले लोगों के साथ तुम क्यों बैठे हो भई क्या तुम्हारी राजरीती अधूरी रह जाएगी क्या यह कौन सी कॉंग्रेस की सोच विक्रुती आ रहे हैं यह कॉंग्रेस में इस जिनता का भिशय है दियेमके का तो जन्म शायद इस नफरत में पैदा हुआ होगा और दिरे दिरे वो नफरत का खेल भी उनका लोग स्विकार करने नहीं लगे है और इतले वो नए नए तौर तरीके अपना करके बोलें प्रस्टन उनका नहीं है प्रस्टन कॉंग्रेस जैसी पार्टी का है क उसने अपना मुल्क केरेक्टर खवा गवा दिया है क्या जब समिधान सभा में जो लोग बैठे थे ज़्याता तर गांधियन लोग थे ज़्याता तर कॉंग्रेस की विचादारा से जुड़े हुई लोग थे और पहला समिधान बना उसके हर पेज पर जो पेंटिंग है व आपका समिधान बना उस समिधान में सनातन का गवरों के हिस्सा था और आज सनातन को इतनी भैंकर गालिया देने की हिम्मत हो और आप उनके साथ चुनाओ की राजरीती करें उनके साथ मंच साजा करें मझूबूरी कॉंगरी की ये देश के लिए चिंता करीश है और जो अर तमिलनाडू के मुख्य मंत्री और कुछ और दक्षिन के मंत्रियां हैं मंत्री हैं मुख्य मंत्री हैं वो कहते हैं कि जो दक्षिन है वो अलग एकाई है उत्तर अलग एकाई है दक्षिन भारत और उत्तर भारत और बीजेपी जो है वो दक्षिन भारत में सेंध नहीं कर सक दो अलग हिकाई है क्या दक्षिन भारत और उत्तर भारत? के प्रती नासमजी का पढ़नाव है अगर यही भाव होता अगर आप हिंदुस्तान में देखें प्रभु राम के नाम से जुड़े हुए गाउं कितने सबसे ज़्यादा कहा है तो तो मिलन अड़ू है इतने सारे गाउं के नाम है कि उसमें राम तो होगा ही होगा अब इसको आप कैसे अलग कह सकते हैं किसको गले उतारेंगे आप लेकित भारत के विवित्ता है पंजाबी जैसा होगा ऐसा नागालेंड का वेक्ति नहीं होगा गुजराती जैसा होगा वैसा कश्विर का वेक्ति नहीं होगा तो विविदिता ही तो हमारी शक्ति हैं, हमने विविदिता को सलिप्रेट करना चाहिए, हमें गुलतष्ता ऐसा है भारत का जिम हरेता अपना फूल दिखाए दे, यह भाव होना चाहिए. कॉंग्रिस कहती है कि बीजेपी और खासकर मोदी जी इस विविदिता को अप्रीशेट नहीं करते हैं, एक रंग में ढालना चाहते हैं, और अगर 400 सीट जो आप कह रहे हैं, अगर वो आ जाता है, तो सम्दिदान रद हो जाएगा, एक ही भाषा, एक ही रहन सहन, एक ही तरीक भाषा, तमिल भाषा का गुर्गान करता हो, कि साधार पर उस वेक्तिव को आप ऐसे आरूप लगा रहे हैं, मेरा तो मत है, और मैं जब कपड़ी अलग अलग राज्य के पहनता हूँ तो उनको परिशानी हो रही है, मुसिवत उनकी है, कि वो एक ठांचे में देश को डाल खर पर जो प मत हमांचे मिम् झने र के एंचे मांचे में आतुर्छ बहाँ ज़िए को अझनिय की बात करता हूं, मैं इंचे मात्रु बहाँ को सलेड़ेट कर रहा हूं, उसका महतम है बढा रहा रहा हूं, मुझे ये अभी गेमिंग वाले हैं अब बच्श का बैळा था है तो उन्हों मैं किसेना पुछा हमारे लिए कोई संदेश, तो ऐसे मैंने काम करो, अब जब भी आप हस्ताक्षर कहीं करेंगे, सिगनेचर करेंगे, अपनी मात्रू भासा में सिगनेचर करो, इतना तो गर्व करो, अब मैं तो विविदता को लाने की कोशिश कर रहा हूँ, अ अब उनको आरोप लगाने हैं क्या करेंगे, कुछ मुख्यमंत्री हैं वो कहते हैं कि उन्हें सेंटर से सहयोग नहीं मिलता, दक्षिन के भी कुछ मुख्यमंत्री हैं, आप भी मुख्यमंत्री रह चुके हैं, अब प्रधान मंत्री हैं पिछले 10 साल में, क्या कोपरेटिव फेडरिरिजम को लेकर आपके विचार बदल गए हैं जब आप मुख्य मंत्री थे और जब अभी आप प्रधान मंत्री हैं दरसल और क्या उन्हें नहीं मिलता सही ओग दुर्भा के हुआ है कि जो रिजिनल एक्सपरेशन सोटे हैं उसको सबसे ज़्यादा तवज्जू देनी चाहिए कि मेरी पार्टी की फिलोसॉफी है अगर आप रिजिनल एक्सपरेशन जो हैं उसको नकार करके विक्सित भारत का सफना पुराने कर सकते हैं दूसरा मैं गुजर्यात में लंबे समय तक मुख्य मंत्रि रह के आऑ हैं और मैरा सभाग है देश्मा प्हला प्रदान मंती असा हूं कि जिसके पाँ राज्य के मुख्य मंत्रि का इतना बड़ा अनुभ रहा तो एक मुख्यमंती कैनातेश, केंदर से क्या पेख्षाय होती हैं, केंदर से क्यापटलीफ स्थिह, उसको मैंने भली भाती जहीला है, समझा भी है, और इसलिए मैं कतra ही नहीं चाहूँगा कि मेरे देश का कोई राज्य, उसका उमं उत्सा हो विकास का, उसके कोई रुकावट परदा हो, अगर रुकावट हटा सकता हूँ, और उसके मैं उनकी मदद कर सकता हूँ, वो भी मैं करने के लिए जाए, क्यों कि मुझे देश बनाना है, दूसरा में ज़े गुजरात था, तब भी मेरा मंत्र था, यहां स अगरे लिकास का भाता है, हमारे देश में वातार उर्ट बना से और हमने, आस्परीरेशनल डिश्टिक की कал्पना की, हर राज्य में, हमने कहा भी ये राज्य के प़रामेटर के बरावरा है, अब आराथ सवकानी योजना बनाई उसकी मदद की, सब फी राज्या अज हमारे एस्परेशनल डिश्टिंग में आप एस्परेशनल बाग में मिलकर के भू काम कर रहे हैं, और बहुत अच्छे परणा उनकों जीतने में सभर भूए और मैं पपल्किल ही कहता हूं कि कोरोना की लडाइन में भारत की सभरता का मैं सभी राज्यो का भी उतना ही योगदाल है मैं रखगनीज करता हूं और इसलिए और इसलिए मैंने हमेशा कहा है कि देश को आगे ले जाना है तो मैं competitive cooperative federalism चाहिए हमारे हाँ spardhah होनी चाहिए tandur spardhah होनी चाहिए विकास की तब जा करके अब देखे G20 मैं G20 दिली मैं कर सकता था मैं अशने किया हिंदुस्तान के हर राज में G20 समिट किया क्योंकि हर राज में G20 को सबसे जादा आउसर मिले देखने का उसर मिले राज को अपना एक्सपोजर के लिए ग्लोबल प्लेटफॉर्म मिल जाए क्यों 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 क्योंकि मैं चाहता हूँ मेरा देश का हर कौना मेरे लिए देश ही है मोधी जी दो सवाल G20 को लेकर मैं पूछना चाहती थी आपसे एक तो वो जो क्लासिक शॉट था ना वो प्रेजडेंट बाइडन और प्रिंस सल्मान जो हैंडशेक वाला जो शॉट उसके बारे में एक दूसरा वेस्टन मीडिया में बहुत से आर्टिकल्स आते थे उस वक्ट कोई कंसेंस होगा नहीं पर हो गया डेकलरेशन तो यह दो इन दोनों चीजों की बैक स्टोरी बताईए एक तो आपने वो हैंडशेक कैसे करवाया और दूसरा डेकलरेशन कैसे हुआ एक ग्लोबल गुड जब उसके लिए काम करते हैं और अपने नीजी कोई इफ्स और बट्स नहीं होते हैं और मेरी कोशिश यह थी कि मुझे बताईए भी आखिर कर जी एट और जी ट्वेंटी पैदा कैसे हुआ जिन मुद्धों को लेकर के पैदा हुआ तो उस मुद्धों से हटना मिए और उसमें सब मेरे से कन्विंस हुए कुछ लोगों से मुझे व्यक्तिकर बात इतने की जरूरती मैंने वो भी किया कुछ शद्दों की किसी की आगरे रहते थे उनको मैंने सम्झाने का प्रयास किया दूसरा मेरा इरादा था कि मैं लास्ट दे लास्ट सेशन में नहीं करूगा मैं इसको इतना जल्दी करूँगा कि लोग सर्प्राइज कर जाएंगे और इसने मैंने दूसरे दिन पहले ही सत्र मैं डेकलरेशन बाला काम पोड़ा कर दिया तो जो नेगेटिव अनुमानों के आदार पर साराथ G20 गसिटी की कोशिश होती थी मैं इसको किसी भी अहरत में चौका देना चाहता था तो तो दाट वज मैं स्ट्रेजी और उस्ट्रेजी सफर हुई और मुझे खुशी हैं जहां तक दुनिया के उन उन देशों को क्यों लाए साथ कैसे लाए तिके सिल्क रूट की चरजह हम बहुत समय से सुनते आए हैं सिल्क रूट किसे बनाया कैसे बना कोई हिस्ट्री अवलेबल नहीं है सिल्क रूट चल पड़ा और यहने इवल हुआ दूरे दिरे हैं हम लोगों ने यह जो आयमेशी की तरिसा में हम गए हैं यह बहुत बड़ा गेम चेंजर बने बना हैं और आने वाले हजारों साल उसका इंपेट रहा हैं हजारों साल रहा वैसा इंपेट रहने वाला है और उसमें मैं सब को विश्वाथ हुआ कि भई हाँ यह तरीका है उसमें गर्भ कंट्रीज का भी पोजिटिव और प्रोएक्टिव रोल था भारत में एक अच्छी भूमी का निभाने का भारत को आउटसर मिला विएस यूरोप हमारे साथ थे और सब को लगा कि एक कॉंक्रीट पोजिटिव आउटकम निख लेगा तो हम उसको लेकर के मिलते थे तो उसमें स्वाभायूद था कि साउदी किंग और प्रेजेंट बाइडन और दोनों के साथ मेरी अच्छी मितरता है तो मैं किसे भी कर सकता हूं किसे के बादल कर आवे इसमें परस्नालिटी पॉलिटिक्स भी आता है न क्योंकि देखे आप कि अगर हम विदेश नीती की बात करें तो खाडी के साथ जो हमारे रिष्टे बहतर हुए हैं उसके लिए बहुत पे लोग कहते हैं कि it is because of your personal intervention आपको समान भी दिय गया था वहां पर तो चाहे East Asia हो या West Asia हो इसमें परस्नालिटी पॉलिटिक्स कहां तक important है कि आप उनके जो राष्ट्रपती है या प्रधान मंत्री हैं उनके साथ आपका वाइबिंग होता है आप उनके साथ बातशीत करते हैं और फो फिल्टर डाउन होता है फिर कहां तक किसमें परस्नालिटी पॉलिटिक्स भी है बहुत जढ़ा इन चीज़ों मैंने ही डा रहे था, एक मत्रे लगता है कि हमारी डिप्रमासी अगर प्र्रोटोकॉल में फसिरह केगी तो हम परफर्फर्म ने कर पाएगे। डिप्लोमसी की ताकद भी इन्फॉर्मल में भी है, पोटोकॉल में यही इसा नहीं है। पोटोकॉल में ज्यादा पोजिशन ही होता है पहले कौन आएगा पहले कौन हाथ मिलाएगा वगरे उस ही में समय जाता है। तो मैंने सूरू से देखा कि भई, जयते मेरी शपत हुआ था, बड़ा इंटरस्टिंग है। मैंने ताहि किया कि मैं सार्ग देशो को सार्ग देशो को 2014 की शपत है हाँ, 2000, पहली बार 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 सार्ग देशो को बना देखा, बैरे मन में विचार आया। और उसके पीछे कानने HEY था कि मेरा चुनाओर प्रचार मेरे मुझ पर आरो को एकी था, कि ये a मुझे लगा इनको एक ही एक्षन से मुझे जवाब दे जाना चाहिए, बोलने की जरूते हैं, तो मैंने सपत सभारों में साख देशा को गुलाया, उसके पहले मैंने बैक चैनल से उन सब से सहमत दे ले ली थी, ऐसा तो नहीं हो सकता कि कोई, और सब लुग आये, मेरा शपत हुआ, फोरेंग मिश्र अभी तो हमारा बना भी नहीं था, और मैंन सारी चीजों से बिलकुल नया था, बिलकुल अनविग्य था, लेकिन बाइलेटरल सब के साथ होना था, जब हम लोग हैं, जब हम लोग हैं, तो मुझे सम्झाया, सब प्रोटोकल वालों सब ऐसा होगा, जब समय हुआ आना से, मैंना का ऐसा करो मैं बाहर जाता हूं, उनको लेने था, तो सारी सिस्टेम हिल गई था, अपने प्रदानमंतरी गेट पर जाएंगे, सारी मेरे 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 प्रोटोकल की जो दुनिया थी न, उसके लिए वो पहला यह दिन बड़ा गज और इसलिए मैं प्रोटोकॉल में बंदने के बजाए, पर्फॉर्मस पर फोकस करके, डिप्लोमसी के लिवल को सिफ करने का प्रयास किया हूं, और उसमें मुझे सफलता मिली है। President Obama, President Biden, President Trump इन पीनों के साथ आपने काम किया हूँ है, और इंडिया-U.S. relations एक अपवर ट्राजेक्टरी पे हैं, लेकिन बहुत से मुल्क हैं जो भारत की अपवर ट्राजेक्टरी से परेशान होते हैं, यह इडिज अंडिस्टूट की यह है, जैसे की चाइना, क्योंकि वो अपर ट्राजेक्टरी अपर ट्राजेक्टरी इतनी जल्दी जा रही है, क्या हम अपने नेबर हुड को अपने सक्सेस स्टोरी का हिस्सा नहीं बना सकते हैं? अच्छा सवाल आपने तुशा, हमारी डे बन से पॉलिशी है, एक नेबर फॉस्ट, दूसरा एक इस्ट, तो जो हमारे इस्टन पार्ट की जो हमारे आश्यान का कंक्री के देश है, उसमें आमने एक इस्ट पॉलिस लिया है, यहां नेबर हुर फॉस्ट, तो यह हमारा डे बन से हमारे देश की भी पॉलिशी है और हमारी भी पॉलिशी है, पहले लू कैस था, मैंने आकर के इसको एक इस्ट कहा, लेकिन इसमें दूसरा, आज दुनिया के सेंकरो मिल दूर भी कोई देश है, उनको लगता है कि भारत की प्रगते में हमारा कोई बेरिफिट है, तो पॉलिशी को नहीं देखेगा, आज पॉलिशी सबसे ज़्यादा कूश है, क्योंकि भारत उनके सबसे वाप, जैसे कोई प्रगते कालखन में है, कोई पॉलिशी जैसा नहीं है, कि जिसके हमने मज़नी की हो, नेच्नल कालमेटी, कोई ऐसा देश नहीं है, अब जैसे नहीं में बुक अप एफ, फर्स्ट रिस्पॉंडर हम थे, स्री लंका में बहुत बड़ा क्राइसिस हाया, उस क्राइसिस के समय, सबसे जादा उनको मुसीबत में से बाहर निकालने का कोई काम किया है, इंदुस्तानी किया है, और पॉलिकली लो रेकरग्नाइज करते इसको, कहत हैं, और इसलिए मैं तो अन्दूसरा अनुभू कर रहा हूँ, वो हमसे बहुत अपिक्षाएं करते हैं, और पॉजिटिव अर्थ में मैं कहता हूँ, अच्छे रूप में देखते हैं, और भारत ने भी कहा है, कि भी हम हमारे सभी देशों को, प्रोशियों को, सक्तिशाली और सम्रुद्य देखना चाहते हैं, आपने दोस्ती का हाथ बठाया था, 2014 से ही पाकिस्तान, चाइना के साथ भी ऐसे किया था, लेकिन जब आप सक्सेस टोरी या अपने नेबर हूट फर्स की बात करते हैं, तो पाकिस्तान, चाइना, मॉल्डीव ये भी आते हैं, और यहा विदेशी मीडिया जो है, वो हमेशा कहती है कि, मोदी इस बारे में कोई दोर आए नहीं है, लेकिन ये भी कहती है कि, अस्ट्रॉंग मोदी मीन्स्टी स्टार्ट स्लाइडिंग, मतलब लोगतंत्र के लिए खत्रा है अगर मोदी जी और स्ट्रॉंग हो जाएंगे, लेकिन भारत में कुछ और ही है, वही रेटिंग, वही एजनसीज कहते हैं कि, लोग जो है वो खुश है कि, मोदी जी अगर स्ट्रॉंग हो जाएंगे, तो उनहीं के रेटिंग ये कहते हैं, आप इस बारे में क्या कहेंगे? पहली बात है कि, उनकी टर्मिनलोजी क्या है, और उनके इस कंक्लूजन पर आने का आधार क्या है, ये अपने आप में रिशर्च का भिशा है, लेकिन मैं ये समझ नहीं पाता हूँ, कि जिस देश में है, छे लाग पंचायत है, चूने हुए लोगों से चलती हो, दुनिया में कोई दोई सैसा है, जहाँ छे लाग पंचायत है, और नियमित रुप से चुनाव जहाँ होते हैं, इतने राज्या, अनेक पार्टियों की सरकार है, महारे देश में सहायद ही कोई ऐसी पुलिटिकल पार्टि होगी, जो कहीं सर्ता में लाख हो, तो ये सब होने के बावजीत बगर ये कहना, कि सर्वसता अधीस के बन रहा है, तो ये तो मुझे लगता है, उनको जानकारियों का भाव है, हिंदो, दूसरा, अगर मोधी बगल में ही करता है, मैंने तो राज्यों के बावाजीओ कोई कि बगर देमो करेक्टर है ये अवारा, मैं मधर उप डेमोकरशी, इसकी दुनिया में गुंजब कर रहा हूँ, तो उनको क्योंको वेस्टन हो था जो क्योंकि भारत बगरत बगरत लाया गया, इक सवाल था य एक दिल्हे लाने वाला किस्सा था, इसमें आपने आपने हॉस्टिलिटी जोखने के लिए परसनल हजतक्षेप किया था, परसनल इंटर्वेंशन किया था, ये सुनने में आया है, तो इसके बारे में कुछ बताएंगे, देखिए, युक्रेन की चर्चा जला जादा हुए ख अगर आपने एक सुरिष्मा स्वराज जी का एक इंटर्व हुए, आप देखिए, कि कैसे यमन में से हमने हिंदुस्तान के लोगों को लाए, और साओधी किंग के साथ मैंने बात करके लिए, उन से काया, भी मुझे वहाँ यमन से लोगों को लाना है, तो आपका बंबार् भारत की रिक्वेस्ट पर एक प्रिएड रहता था, जिस प्रिएड में बंबारिंग नहीं होता था, और उस समय हम हवाई जहाज में हमारे लोगों को निकालते हैं, यमन से करीब 5,000 लोगों हम लाए थे, उसी प्रकार से युक्रेण में, मेरा युक्रेण से भी इतना ही गनिष्ट नेता है, मेरा रोष्या से भी इतना ही गनिष्ट नेता है, नाता रहा है, दोनों राष्पती के साथ मैं बहुत मित्रता पून मेरा रहा है, मैं पब्लीक लिए राष्पती पुतिम को कह सकता हूं, कि उद्ध का समय नहीं है, मैं उक्रेण को भी कह सकता हूं, प पारे नवजवान सेंया आड को सब्सक्राखli है और मुझे आपकी मध़ट ची आप श्याल कि भाघा का तिरंगा हाथ में रखता था तो इसके लिए जगा मिल जाती यह तो मेर दान मेरी गारण्टी मिल गाया था मुदी जी में domestic politics पे वापस आती हूँ, एक सवाल है electoral bonds के बारे में, राहुल गांदी जो है वो हर भाशन में कहते हैं और विपक्ष के निता भी कहते हैं कि इसमें धानली हुई है, आपकी party के लोग भी कहते हैं कि अगर गलती है, अगर इसमें कोई गुझाईश है इसके कि चुनावों में काला धन के बहुत बड़ा खतरनाख खेल हो रहा है, देश के चुनावों को काले धन से मुक्ती मिले, इसके लिए कुछ करना चाहिए, चर्चा लंबे समय से चल रही है, चुनावों में घर तो होता ही होता है, कोई इनकार नहीं कर सकता है, मेरी party भी करती है, सब party भी करते हैं, और पैसे लोगों से लेने पड़ते हैं, सब party भी करते हैं, मैं चाहता था कि हम कुछ कोशिश करें कि इस काले धन से हमारे चुनाव को कैसे मुक्ती में ले, टांस्फरंची कैसे आए, एक प्रामानिक पवित्र विचार में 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 था, रास्ते खोज रहे थे, एक छोटा सा रास्ता मिला, वही पुरुना है रस्ता, रशाम ने उस समय भी ऐ क्लेम नहीं किया था, परलामेंट में ड़िगे में असको शरा भी था, आज जो लोग फुलरलरबोड है, उन्हों भी सरा था, परलामें ड़िगे लिगें, हमने कैसे कैसे काम किया, जैसे हजार और दो हजार के नोट खतम करते हैं, चुना में वही बड़े-बड़े मात्रा में ट्राविलिंग करते हैं, क्यों? कि ये काला धन खतम हो, हमने सुप्रिम कोटे कहा था, कि बीस हजार रुपिय तक पुल्टिकल पार्टिया कैश ले सकती हैं, मैंने कानून बना कर नियम बना करके, बीस हजार को डाहेजर कर दिया, क्यों? क्योंकि मैंने ही चाहता था कि ये कैश वाला कारोबार चले, फिर मैंने कहा है कि इलेक्टरल बॉंड, कि जो पार्टिय अपना सिक्रसी मैंटेन करना चाहती है, होता था क्या? जैसे हम पहले बीजेपी में चेक से पैसा लेंगे इताइ किया, तो सब व्यापारी लोग हमें आकर के क्या है, हम चेक से दे ही नहीं सकते है, हम क्यों नहीं दे सकते है, बोले हम चेक से देंगे तो हमें लिखना पड़ेगा, हम लिखेंगे तो जो सरकार है तो देखेगी, कि ये विपक्ष को इतना पैसा दिय तो हमें तो वो परिशान करेंगे तो बुले हम तो पैसे देने के उष्भार है लिकिन चेक से नहीं देंगे मुझे आत है हमारे नभ्य के दौसंग में जुनाओं में हम को बड़ी दिक्कत आई थी iliśmyग discuss और हम नीयम लगा के बैठ रहे थे हम चेक से लेंगे देने वाले देने को तेहार थे चरक से देने के हिमत नहीं थी तो यह सारी चीजों का पुझे पता था तो मैं रहागा भे तो हम रहागा भे ऐसा है अब देखिये इलेक्टोरल बॉंड न होते तो किस व्यवस्ता में ताकरत है को डूंड के निकालते कि पैसा कहा से और कहा गया यह तो इलेक्टोरल बॉंड की सक्से स्टोरी है कि इलेक्टोरल बॉंड थे तो आपको ट्रेल मिल रहा है मनी का कि किस कंपने ने दिया, कैसे दिया, कहा दिया अब उसमें अच्छा हुआ बुरा हुआ वो विवात का भीशे हो सकता है इसके चर्था हूँ, मुझे जो चिंता है, मैं यह कमी नहीं कहता हूँ, निर्णे में कोई कमी नहीं होती है, निर्णे तो चर्था कर सुखते हैं, सुधारते हैं, इसमें भी सुधार के लिए बहुत सम्भागा है, लेकिन आज हम पूरी तरह काले धन के तरफ देश को धकेल दिया है, और इसलिए मैं कहता हूँ, सब लोग पस्ताएंगे, जब बात में इमानदारी से सोचेंगे, सब लोग पस्ताएंगे, अब देखिए, इलेक्टोरल बॉंड का भी विश्रस्ताजी, ऐसा जूट चल रहा है, कुल देश में 3,000 कम्पनियों ने इलेक्टोरल बॉं दिये है, उसमें 3,000 में 26 कम्पनियों ऐसी हैं, जिन पर कारिवाई दिये, ये कहते हैं ने, EDVD टिकना पना, 3,000 डोनर हैं, उसमें सिर्फ 26, और उनमें से 16 कम्पनियों ऐसी थी, छापा जब लगा, उस समय बाउन खरीदा, कोई जोड सकता है इसको, अगर बाउन खरीदा, लोगें जोड रहे हैं, उसकी विशरता ही है, कि ये जो 16 कम्पनियों ने बाउन खरीदा, उस में 37 पैसा एमाउंट, बीजेपी को डोनेशन में बिली, 37, 63 परसेंट, बीजेपी के विरोधी पार्टियों को मिली, अगर पूरे जोड़े जाएं तो, हां, मैं ये 16 कम्पनिय जिसका ED, CBI, कोई नो कोई समय एक्षन भी हुआ और बाउंड भी निकला, 37 परसेंट एमाउंट बीजेपी ने, 63 परसेंट को, क्या ED रेड करें, और उपोजिशन को डोनेशन देने का कारकमबर करें, क्या बीजेपी इसा करेंगी, इसका मतलब कि 63 परसेंट पैसा विपक् समपल लगाएं, लेकिन उनको गोल मोल बोलना है और भाग जाना है, हम ट्रांस्पेरेंसी की बात करते हैं, तो विपक्ष कहता है कि ED, CBI, IT, सारे के सारे इदारे जो हैं, इलेक्शन कमिशन को भी जोडते हैं, वो कि सारे इदारों पर BJP हावी है, और लेबल प्लेइंग फ पर से हमने तो इलेक्शन कमिशन में सुधार कियेते, हाज इलेक्शन कमिशन बनता है, तो अपोजिशन भी उसमें होता है, पहले तो प्रदान मंतरी एक फाईल पे साइन करते हैं, एलेक्शन कमिशन बना देता था, और जो उनके परिवार के साहर, निकट जूड़े थे, ऐसे ऐसे लोग drained commissioner बनेते जो वहां से निकलने के बाद राजस्वाह के मेंबर बने, उनकी सरकार के ministry बने, ऐसे केमिश्टर बनेते जो कांग्रेस के बाद में candidate बने, और इसलिए हम उस लेबल पर पने नहीं कर सकतेíem, तो हमारा लेवल प्लेफिट हो ही नहीं सकते हम ऐसे बनी नहीं सकते हम अच्छे लास्ते पर जाना चाहते हैं उस रास्ते पर जाना नहीं चाहते हैं दूसरी बात है अखिर E.D.C.B.I. कैसे बहुत है आप देखेंगे अपने कहावत है नाच नजाने अंगन टेरा अर इसलिए कभी EVM का बहाना निका देंगे कभी बूलत है पराजय के लिए वो कुछ रिजिनिंग अभी से सैट करने में लगे ताकि पराजय उनके खाते में नचड़ जाए वो किरें डड़े कैसे आप या तो या फिर अगर वो आपकी पार्टी में आगे तो सारे पाप धूल गए कितने अपोजिशन लेट लीडर जेल में है कोई मुझे बता है और क्या यही उपोजिशन लीडर उनके सरकार सलाते है या जेल कर डर है डर तो पाप का होता है इमांदार को क्या डर होता है मेरे हाँ अजिए उन्होंने मेरे होम मिनिस्टर सब और सबकोजन में डाल दिया था दूसरा एडी की बात करते है आप गुजराद के बारे में कह रहे हैं जब आप मुख्यमंधरी था अच्छा जो एडी की बात करते है इडी ने जितने केसिस किया उसमें से सिर्फ देश को समझना स दिन परसंट ही पुलिटिकल लोग इन्वाल है जिन पर एक केस हुए है नाइन्टी सेवन परसंट जिन का राजनीते से कोई लेना देना नहीं ऐसे लोगों हुआ है जो कोई ड्रग माफिया है, कुछ अपसर है जो करप्शन करते हैं, कुछ अपसर है जो बेनामी संपति ब पर हुए हैं, जलों में वो लोग गए हैं, अजब बजा देखिए, ED एक स्वताम्त संसा को काम कर देना चाहिए, नहीं करने जेना चाहिए, बनाई क्यों हुए? 2014 से पहले, ये संपती एटेज करने का ED को अधिकार है, 2014 से पहले उन्होंने सिर्फ पांच हजार करोड रुपी के संपती एटेज किया, कौन रोपता था ED को है, और किसके लाब में करता है, मेरे कालखन में गलत काम करने वालों की एक लाग करोड रुपी के संपती एटेज हुई है, काई देश की जनता का पैसा नहीं है, दूसरा आकड़ा तो आप और हैरार हो जागी, 2014 पहले इसी ED ने देश में से 34 लाख रुपी, 34 लाख रुपीया कैश जब्त किया था, मतलब कि स्कूल बैग में आजाए इतना पैसा, स्कूल बैग में आजाए, पिछले 10 साल में हमने 2200 करोड रुपीया कैश जब्त किया है, कहां 34 लाख, कहां 22 करोड, 34 लाख रुपीया एक बैग में आजाता है, में 22 करोड रुपीया सीब्त करना है, तो वो हाथी का छोटा सा ट्रक आता है न, सब्तर ट्रक लगेंगे, तब जाकर रुपीया, इतना रुपीया हमने, इडी ने हमारे कालखन में आजा, इसका मतलब यह है, कि इडी सही काम कर रही है, कैश पकड़ाए में, लोग पकड़े ने, कैश भी पकड़ाए, और मेरा यह कमिट्मेंट है, मैं यह कन्विंस हूँ, कि प्रस्टाचार ने देश को तबहा करके रखा रहा है, हमें देश में से प्रस्टाचार के खिलाब लड़ाई लड़नी चाहिए, पूरी ताकत से लड़नी चाहिए, और यह मेरा ब्यक्तिक अद्रूप से मेरा यह कन्विंशन बना हुआ है, एक सवाल आर्थिक किशू पर है, कि जब इलॉन मस्क भारत आने वाले हैं, और वो जब आप से अमेरिका में मिले थे, तो उन्होंने का था, वो आपके प्रशंसक हैं, he's a fan of yours, क्या हम भारत में टेसला का स्टार लिंक, यह सब देखेंगे, और इससे जुड़ा एक सवाल था, कि क्या जब ऐसे कंपनीज भारत में आएंगे, तो क्या नौकरियां बढ़ेंगी, क्योंकि बहुत से लोग चाते हैं कि और थोड़ा बहे भी है, कि जब यह इंटरनाशनल कंपनीज भारत आएंगे, तो क्या भारत में नौकरियां होंगी, नहीं होंगी, इन दोनों का पुछना रात में, कि पहली बात है, एलन मस्क मोदी के प्रसम सक है, वो अपनी जगापे है, मुल था, वो भारत के प्रसम सक है, और मैं अभियूं को मिला ऐसा नहीं, मैं 2015 में उनकी फैक्टरी देखे गया था, वो कहीं बाहर थे, तो स्पेशल ही अपने सारे कारकम कैंसल करके, वो वापिस आये, मुझे सब चीजे खुझने अपनी फैक्टरी में दिखाई, और उनका वीजन क्या है, वो मैं उनसे समझा, मैं भी गाया तो दुबारा भी उन मैं पिछले दस साल में, दुनिया भर से हर खेत्र में पुझी निवेश हो रहा है, अब हमारा EV market, electric vehicle का market कितना बड़ा बड़ा है, आपको जानकर के हरानी होगी कितना बड़लावाय लोग पकड़नी पाते, 2014 में हमारे देश में 2000 electric vehicle थे, 2000 BK थे, 2014 में 2000 electric vehicle BK थे, 2000 थे, 2014 में, 12 लाग electric vehicle BK है, कहा 2000 थे, 12 लाग इसका मतले इसने बड़ा charging station का network बना है, परियावनन को बहुत बड़ी मदद मिली है, यहने एक प्रकार से और उसको लेकर कि हमने आपके policy का रूप दिया है, हमने दुनिया को कहा कि भारत बहुत तीजी से EV पर जा रहा है, मैंनुफेकिंग करना चाहते हैं, वो आना चाहिए, इतना ही नहीं है, हम मैं चाहता हूँ हिंदुस्तान में निवेश आना चाहिए, क्योंकि भारत में भो चीजे, जिसमें भले पैसा किशिगा भी लगा हो, पसीना मेरे देश का लगना चाहिए, उसके अंदर सुगंद मेरे देश की मिट्टी के आनी चाहिए, ताकि मेरे देश के नवजवानों को रोजगार देए, और मैं उसके लिए आप देखिए, गूगल, उसका बड़ा काम यहां कर रहा है, सेमसंग यहां पर आया, एपल बहुत बड़ी मात्रा में यहां पर आया, हमार यहां बड़ोधरा के अंदर एरकाप मेंडिफेक्टिंग के लिए काम शुडू हुआ, सेमिकंड़क्टर के लिए अभी तो ताइवान के एक लीडर का बड़ आच्छा बयान भी आया, याने ह हम हर क्षेत्रम हैं, चाहते हैं कि लोग टेकलोजी टांस्फर करें, हम चाहते हैं कि लोग पुझी निवेश करें, हम चाहते हैं कि हमारे देश के नव जवानों को रोजगार मिले, मैं यह अब मुझे मन्जूर नहीं है, कि मेरे देश के गेहु बाहर जाए और ब्रेड में पहर से लोग, मैं ऐसा नहीं चरहूंगा, जो भी करूँगा, मेरे देश में करूँगा, मेरे देश के नौ जवान दे लिए करूँगा, और मैं इसके लिए नितिया कि बनाता हूँ, हिम्मत क Satt बनाता हूँ, और लोग आप ही रहे हैं, फ़रोशा कर रहे हैं. प्रधार्मांत्री जी अंत में दो सवाल पूछना चाहूंगी, एक तो first time voters, पहले बार जो मरदान करने वाले हैं, उनके लिए आपका क्या संदेश है, और दूसरा जो इमानदार मध्यम वर्गियव करदाता है, honest, middle class taxpayer, millions are there, तो उनके लिए वो क्या उमीद कर सकते हैं, moody 3.0 देखिये, मैं जो विक्सित भारत की बाद करता हूँ, उसके साथ simultaneous कि इसका भविष्य जुड़ा हुआ है, जो आज 20 साल का, 22 साल का है, वो 2047 में, उसकी पुरन जिन्दीगी का अलखन है इक प्रकार से, तब वो 40, 45, 50 का होगा, मतलब ये भारत के विक्सित भारत बनने की प्रक्रियारू, उसकी जिन्दीगी की प्रक्रिया दोनों साथ है, गोल्डन ऑपरचिरिटी है उसके साथ, ये सबसे ज़्यादा बेनिफिसेरी आज का जो फर्स्टाइम बोटर है, वो 2047 का सबसे बड़ा बेनिफिसेरी बनने वाला है, ये बात मैं उसको सम्झा रहा तुम मेरे साथ जोड़ जाओ, और मैं का मानता हूँ को जोड़ेगा, दूसरा फर्स्टाइम बोटर जो है, वो परंपरागत चीजों से भाहराना चाहता है, अब आप देखे विपक्स का गोशन पत्रा हूँ, पूरी तरा एकोनोमी को फेल करने बारा गोशन पत्रा है, ए उनके भविष को रौंदने वाला उनका मैनिफेस्टों के एकोनोमी क्रोग्रेम है, वो तो खटाकट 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 पैसे देने वाला, मैं उनको क्या करना है, पूरा अगे अनालीज करोगे, तो सबसे बड़ा नुक्सान ये जो देश के पचीज साल की उमर से कम उमर लोग हैं, उनके भविष को रौंदने वाला उनका एकोनोमी क्रोग्रेम है, बर्माद हो जाएगा, मुझे उनकी जिन्गी बनानी है, मैं देश में इनोवेशन को बल देना चाहता हूँ, देखी देश में जो पैटन इन देनों रिजिस्टी हूई, हिस्टोरीक जनरेशन को लगता है हाहा, हमारी जिन्गी बट रही है, आज डेटा मेरे देश का इकना सस्ता है, मैं जानता हूँ मेरे देश के और आर्थि गरूप से नुचान हो रहा है, लेकिन सस्ता डेटा का परणाम है कि मैं देश में डिजिटल रिवलुशन लाने में मेरे नवज है, बोले हम पचास बार सोते हैं, हम भारत के अंदर इतना हमारे लिए अवसर है, इतना सस्ता डेटा है ते हमिम्मत कर रहे हैं, एजुकेशन में, आज डेटा सस्ता होने के लिए को कित्री फाइदा वरा जी, लॉंग दिस्टेंस लर्निंग, हाह, हर चीज में, टेलिमेड यह जो हमने इन चीजों पर कन्ट्रोल करके रखा, इसका बहुत बड़ा लाब बड़ा है, बड़ा रिवलिशन होता है, और जो मिल क्लास टैक्स पेयर है, उसके लिए, जो… जहां तक टैक्स पेयर है, सच मुझ मैं टैक्स पेयर का सम्मान होना चीजिए, टैक्स पेयर का गवरो होना चीजिए, आए दीन रस्ते चलते हर टैक्स पेयर को गाली देते रहेंगे, तो देश कैसे चले बड़ा है, यह मैं समझ नहीं आता हूँ, यह किस सोच का पढ़ना देखिए क्या बढ़लाव आया है मैं टेक्स पेर की बात करोंगे पिछले दस वर्स में ITR फाइल करने वालेों के संख्या दो गुने सेधी होगे पहले चार करोड से भी कम लोग ITR फाइल करते थे आज आठ करोड से ज्यादा लोग ITR फाइल कर रहे हैं टेक्स कलेक्शन तीन गुना बढ़ोत्री हुई हैं मतलब पहले जो नेट टेक्स कलेक्शन होता था वो 11 लाग करोड रुपे होता था आज नेट टेक्स कलेक्शन 34 लाग करोड रुपे हो रहा है ये क्यों हो रहा है उसको भरोसा है कि वो जो पैसा दे रहा है वो सही जगा प चोरी लूट फार्ट में या, इसलिए वो विष्वात के कारण देने के लिए आ गया है, दूसरा, साथ लाख रुपिय तक की इंकमपट टेक्स हमने माप कर दिया है, जो पहले दो धाई लाग को एटका हुआ था, साथ लाख रुपिय कमाई तक कोई टेक्स ने देना है, फि उसमें टेक्सपेर जो धन दिता है, उसी से होने वाला है, और मैं मानता हूँ देश की प्रगति के लिए, करदाताओं के संध्या बढ़नी चाहिए, और करदाताओं के बोच कम होना चाहिए, इस मुलभूत फिलोस्वी तरफ में आगे बढ़ना चाहता हूँ, जैसे और मै तो करदाताओं से प्राथना भी करूँगा, कि देश के खाते, विक्सीद भारत के लिए करदाता क्या का सकता है, मैं उनको कहूँगा, कि आप कम से कम तीन लोगों को जो टेक्स नहीं देते हैं, उनको प्रेडित करो, कि वो टेक्स देना शुरू करें, हर टेक्स बेर सिर् जो मैं गरीब का घर मनाता हूं, उसमें जो हीत लगती है, किसे ने किसी टेक्स पेर की हीत है, उसका जो पुन्य है, उसका पुन्य है, उसका पुन्य उस टेक्स पेर को जाता है, उसका पुन्य उस टेक्स पेर को जाता है, किसी गरीब को मैं जब मुपत राशन देता हूं, जब खाना पका करके अपने बच्चों को खिलाता है तब वो कोई टैस्पेर सोचें कि हाश मैंने टैस्प दिया था वो भूका बच्चा खाना खा रहा है उसको टैस्प देने का आनन्द आएगा और इसलिए मैं टैस्पेर का धन जन कल्यान के काम इनको को रिलेट करकर के ही जाता हूँ तकि देने वाले को संतोस हो कि मेरे पैसो से ये हो रहा है यह बहुत बड़ी आउश्यक्ता है और मैं बार बार कहता हूँ कि ये जो गरीब के घर के ठाली है उसका संतोस का युक है उसका हकदार कोई है को देश का ठैस्पैर है मोधी जी चुनाव के दौरान आपने वक्त में काला और हम से इतनी सारी बाते के उसके लिए धन्यवाद बहुत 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 धन्यवाद आपको और मेरे देश वासियों से यह फस्टाइम बोटर्स को मेरी अपील है कि देश के नाम बोट कीजिए और उनको को राजनितिक कि देश के नाम बोट की लिए खुद क्या आने वाला पच्छी साल के भविश के लिए भोट करें यह मैं उनसे आगर करूंगा दूसरा में देश वासियों का कहूंगा मैं सभी पुलिटिकल पार्टी के वरकर्स को भी कहना चाहूंगा कि गर्मी बहुत हैं धूप में सभी पार्टी के बढ़ कर दौडर हैं मैं सभी पार्टी के वरकर दौप में नहीं को भाट पानी पीजिए बहुत पानी पीजिए दौडिये बहट बहुत दौडिये लेकिन पानी ऴहट पीजिए त Twoks में इत hydraul पानी में मदाताओं को भी कहूंगा इतनी दूप क्या नहोँ अगली चुनाव सदियों में कीजेगा और वन नेशन, वन इलेक्षन वाला? आपने सही बंदा उठाया, वन नेशन, वन इलेक्षन हमारा एक कमिटमेंट है, हमने पार्लामेंट में भी बोला हुआ है, हमने कमिटी भी बनाई थी, कमिटी का रिपोर्ट भी आया है, तो वन नेशन, वन इलेक्षन के समझ में, देश में बहुत लोग पौन बोड आये हैं बहुत लोगन इसमें जो कमिटी को अपना सुझाव दिये हैं, बहुत ही पॉजिटिव सुझाव आए हैं और बड़े इनोवेटिव सुझाव आए हैं और देश का बहुत बड़ा लाभ होगा अगर हम इस रिपोर्ट को लागू करवा पाते हैं तो, धन्यवाद मुझी, नम का कई